चार पाँच साल के बच्चे के sweater का सुंदर आसान डिज़ाइन। sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार। आइए, ये sweater का डिज़ाइन हम पहले भी बता चुके हैं। 119 वीडियो नंबर में ये डिज़ाइन बताया गया है। यहाँ पर ये हम sweater में दिखा रहे हैं। ओवरऑल में डाला गया है ये। कितना प्यारा ये sweater लग रहा है। ये फ्रंट और बैक दोनों साइड में ये डिज़ाइन पड़ा है। ये बहुत ही आसान बुनाई का डिज़ाइन है और बच्चों के sweater में तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो पहले हम थोड़ी बुनाई की बात कर लेते हैं, फिर हम sweater के साइज़ की बात करेंगे। यहाँ पर ये दो लाइनों का तो ये डिज़ाइन है वाइट कलर वाला, और चार लाइनें ये बीच में डाली गई हैं। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है, आप चार डालें या छः डालें। तो अभी हम यहाँ देखते हैं कि ये हमने यहाँ पर हमको फंदे चाहिए तीन के गुणा से, मल्टीपल ऑफ थ्री स्टिचेस की ज़रूरत है। और हम ये जब डार्क कलर से बुनते हैं, दो रंग का जब हम बुनाई करते हैं तो दूसरी ऊन को हमें ऊपर ले जाना है इस तरह से, इस बात का हमें ख्याल रखना है। तो ये हम अभी यहाँ पर डार्क कलर से एक सीधी और एक उल्टी सिलाई और बुनते हैं। ये हमारी डिज़ाइन की पहली लाइन है। ये हम पहला फंदा बुनेंगे और उसके बाद दो बार ऊन लपेट रहे हैं, फिर से अगला फंदा बुना, फिर दो बार ऊन लपेटी। इस तरह से ये हम दो बार ऊन लपेटते हुए पूरी सिलाई बुनेंगे। लास्ट में ये दो बार लपेटा और फिर हमने बुन लिया। अब ये जो उल्टी सिलाई है इसमें हमको जो ये फंदे हमने लपेटे हैं इनको खोलना है। इस तरह से तीन फंदों को हम खोलेंगे। ये हमारे तीन फंदे सीधे हाथ की सिलाई पर आ गए। इन्हें अब हम फिर से उल्टे हाथ की सिलाई पर ले जा रहे हैं। अब उसके बाद हम इनको तीनों को एक साथ एक सीधा फंदा बुना, ऊन को इस तरह से लपेटा और फिर इन्हीं तीन फंदों में दोबारा एक सीधा फंदा बुना। तो हमने तीन फंदों में से फिर से तीन फंदे बना लिए हैं। फिर आगे के तीन फंदों को हम इस तरह से खोलेंगे, अनवाइंड करना कहते हैं इसको। ये हमने खोल लिया, उल्टे हाथ की सिलाई पर ले गए, तीन में एक साथ सीधा बुना, ऊन लपेटी, दोबारा एक बार और इन्हीं तीन फंदों में से सीधा बुना। इसी तरह से हमको ये बस आसान सा तरीका है और इतना सुंदर डिज़ाइन है। ये मेरी मित्र के बच्चे का sweater है, तो मुझे लगा मैं आप लोगों को दिखाऊं कि कितना प्यारा ये लग रहा है इस बुनाई के साथ। तो ये देखिए, इसी तरह से हम ये सारे फंदों को खोलते जाएंगे और अपनी सिलाई बुनेंगे।
ये आखिरी बार हम आए हैं, तीनों को खोल लिया है और ये हमने बुना। एकदम बिगनर फ्रेंडली ये डिज़ाइन है। इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन आ जाएगा। यहाँ ये थोड़ी सी मोटी ऊन है, मेरे पास बारीक ऊन नहीं थी अभी, नॉर्मल ऊन, इसलिए थोड़ा बड़ा दिख रहा है। ये देखिए, अब बस इसके बाद अगली सिलाई को हम सारे फंदों को ध्यान से सीधा बुनेंगे। इस तरह से ये डार्क कलर से फिर उल्टा सीधा उल्टा सीधा करते हुए हम अपनी छह सिलाइयाँ बुन लेंगे और ये इस ऊन को साथ में ट्विस्ट करना हमें भूलना नहीं है। आइए अब sweater के साइज की बात कर लेते हैं। इसकी लंबाई लगभग सत्रह इंच है और ये चेस्ट से इसकी चौड़ाई ये यहाँ पर चौदह पंद्रह इंच के करीब दिखाई दे रहा है, चौदह इंच के करीब है तो अट्ठाईस इंच है। ये थोड़ा पहना हुआ है और थोड़ा पहनकर ढीला हो जाती हैं चीज़ें, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इसमें बॉर्डर में अस्सी फंदे लिए गए हैं और ऊपर नब्बे फंदे कर दिए, दस फंदे बढ़ा लिए, नब्बे फंदे हो गए हैं। ये जो मुड्ढा है ये लगभग बारह इंच पर ये मुड्ढा घटाया गया है, बारह इंच पर मुड्ढा घटा दिया है। और उसके बाद ये जो मुड्ढा है ये लगभग पाँच इंच है। ऊपर आप बाईस पच्चीस के आसपास फंदे रख सकते हैं। बाहाँ की लंबाई लगभग चौदह इंच आ रही है और ये भी ख्याल रखना है तेरह इंच आप बनाएंगे तो पहनने के बाद थोड़ा लूज होगा, ये जाली का डिजाइन है तो ये खिंचकर जरूर लंबा हो जाएगा। और बाहाँ में आपको चालीस या चौवालीस फंदे आप डाल सकते हैं और उसके बाद आप ये बढ़ाते बढ़ाते ऊपर यहाँ पर पैंसठ छियासठ फंदे तक आप बढ़ा लीजिए और उसके बाद ये घटाकर बाहाँ की शेप देकर इसको बंद किया गया है। ये जो ऊपर का हिस्सा है जिसको तीरा कहते हैं ये लगभग तेरह इंच आ रहा है और ये जो गले की गहराई है ये आगे एक इंच का बॉर्डर है, चार इंच पर घटा है, लगभग साढ़े तीन चार इंच पर घटा है ये। और इस तरह से ये फंदे गोल गला घटाकर ये बॉर्डर बनाया गया है। आशा है आपको ये sweater अच्छा लगा होगा। इस बुनाई को ज़रूर ट्राई करिएगा बच्चों के sweater में और sarada knitting channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।